Hey everyone, welcome and welcome back to my channel Glory Gust. After a long time आज मैं बहुत डर रही हूँ, वो भी बताऊंगी। By the way, if you are interested, ये ड्रेस मैंने अमेज़न से ली थी अपने बर्थडे के लिए, बट ऑब्वियसली वो दिन मैं अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ स्पेंड की थी तो कोई सूट वगैरह नहीं कर पाई। और वैसे भी उस दिन मैं कोई ज़्यादा मेकअप नहीं की थी, थोड़ी सी lip balm, mascara and all. तो सोचा इस ड्रेस के साथ एक गॉर्जियस मेकअप लुक क्रिएट करूँ, वो भी full one brand makeup product से। Very known brand Maybelline and इसके Foundation, Loose powder, kajal, mascara वगैरह बहुत पहले से यूज़ कर रही हूँ, बट कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स भी है जिसे मैं पहली बार के लिए ट्राई करूँगी। वैसे आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And again thank you my lovely glory friends. I am little confuse, आज मुझसे मेकअप हो पाएगी या नहीं कुछ कह नहीं सकती, क्योंकि first time ever in my life मैं ये लेंसेज ट्राई करने वाली हूँ। ये पांचों लेंसेज आज ही डिलीवर हुई है एंड टुडे मैं इस एलूर एक्वा सेट को वेयर करने वाली हूँ। ऑल्सो इसके लिए मैं ये very popular Bausch and Lomb की रेनू डिसइंफेक्टेड वाटर भी ऑर्डर की थी। मुझे डर था कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी, इससे मुझे सब कुछ क्लियर दिखेगी ना। वैसे सच्ची बताऊँ, एक बार ऑफ कैमरा भी पहन के देखी हूँ। Not any more wasting time, चलो इसे पहनते हैं।
वैसे बॉक्स में इसके साथ मुझे ये टूल्स भी रिसीव हुई जिससे ये प्रोसेस में भी थोड़ा बहुत आसान बन जाए। लेंसेज को पहले ही बाउस एंड लॉम्ब की फ्रेश वाटर से वॉश कर ली है। ये बिल्कुल रेडी है आंखों में पहनने के लिए। इस टूल्स की हेल्प से बहुत आसानी से मैंने इसे उठा लिया एंड अब लग जा। No sorry, by the way ये अच्छे से पूरा सूट हो पाए और मेरे रिएक्शन आप देख पाओ, इसलिए ऐसे स्ट्रेच होके वो बिल्कुल उल्टा होके लगाना पड़ा। ओ my God, ये मौसम की बारिश, बारिश की पानी, रुक जा अभी। वाव, ये तो मूवमेंट बन गई, एक नीला और एक भूरा। दो दो आइस क्यों यार, मेरे पास तो सब नहीं है। हाउएवर सेम जो भी ट्रिक्स देखे थे यूट्यूब पे वो तरह से दूसरे आइस पे भी लेंस पहन लेंगे। फर्स्ट लगाने पे थोड़ा बहुत जल रही थी तो मैंने वही फ्रेश वाटर की 2-3 ड्रॉप्स डायरेक्ट आंखों पे डाल के 15 मिनट्स के लिए रेस्ट कर ली एंड फिर हाँ सब कुछ बराबर दिख रही है। बहुत हो गई टाइम वेस्ट, अब फटाफट से स्किन को थोड़ा प्रेप कर लेंगे अपने रेगुलर प्रोडक्ट्स, वही toner, moisturiser and eye cream. रोया हूँ मैं आज बहुत, इससे थोड़ा सा आंखों को ठंडक मिलेगी। I wanna share this things. मुझे बहुत कमेंट आते थे, what's your lens number, please tell me the name. आज पूछो सब, फाइनली आज मुझे आंसर क्लियर पता है। यार पूछना क्यों, चेक कर लो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैंने सारे लिंक ऑलरेडी मेंशन कर दी है। तो अब फाइनली स्टार्ट करते हैं my favourite makeup, वो भी जस्ट one brand tutorial Maybelline की। So first I will start by filling in my brows with newly purchase Maybelline New York define and blend brow pencil.
In the shade grey, it has two ends, one has spoolie and the another one is actual pencil. My biggest mistake, full of money wasting product. ये ट्रैश क्यों बनाया मेबलिन ने? ये उन लोगों के लिए परफेक्ट है जिन्हें ब्राउ पेंसिल की कोई ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा बहुत स्पूली से शेप देने हो तो इसे यूज़ कर सकते हो। इसे कुछ नहीं हो रही थी बट मुझे तो कुछ करना था, तो मैंने मेबलिन की पैलेट से ये ब्राउन सेट को यूज़ कर ली। फाइनली कुछ तो दिख रही है। आप Foundation से थोड़ा सा शार्प एंड लुक दे दूंगी एंड या then skin को थोड़ा स्मूथ, मॉइस्चराइज, पोर्स को थोड़ा बहुत ब्लर करने के लिए I am using Maybelline New York mattifying primer. It gives you a mattifying finish, keep makeup long lasting. If you have oily skin type then highly highly recommended for you. You know I am biggest fan of Maybelline because of their best products. पिछले 200 साल से मैं यूज़ कर रही हूँ ये Foundation को, क्या ही बोलूँ इसके बारे में। इस रेंज में इससे बेटर अभी तक तो मुझे कुछ नहीं मिला। इसकी कवरेज बिल्डेबल एंड ब्लेंडेबल भी है and has so many variants. Then I am applying Maybelline Fit Me Concealer in the shade 30 Honey. Under eyes and जो भी पॉइंट्स को हाईलाइट करना है मैं थोड़ा थोड़ा अप्लाई कर लूँगी। सेम स्पंज से just blend it. Of course it's damp sponge और इसे बिल्कुल भी ड्रैग मत करना, जस्ट डैप डैप करना है। थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, जल्दबाजी करोगी तो फिर समझ जाओ। यहाँ जितने अच्छे से ब्लेंड करोगी बेस उतने ही नीट क्लीन दिखेगी। यार मुझे Contour के लिए मेबलिन की कोई भी प्रोडक्ट नहीं मिला, सोचा ब्राउ पेंसिल या फिर पैलेट में से ब्राउन सेट को यूज़ कर लूँ, बट कुछ काम नहीं किया, वहीं इनसाइड की क्रीम Contour यूज़ कर ली, सॉरी। ऑप्शन में मेबलिन की लूज पाउडर एंड कॉम्पैक्ट दोनों ही है, बट आज मैं लूज पाउडर यूज़ करूँगी। If you want baking process भी ट्राई कर सकते हो और थोड़ा डुई फिनिश चाहते हो तो तुरंत ही क्लीन आउट कर लो। मेबलिन के अफोर्डेबल रेंज में ये आई शैडो पैलेट को सिलेक्ट किया। दो तीन और भी ऑप्शन में थे बट मुझे लगा ये न्यू एडिशन है तो कुछ तो कमाल होगा। बट प्रोडक्ट मिलने के बाद थोड़ा सा अनसेटिस्फाइंग सिचुएशन थी, मैं भी कुछ और ले लेना चाहिए थी मुझे, ये तो गलत डिसीजन ले ली। एकदम छोटू सा पैलेट है, most of the shades are shimmery और कलर पे अब भी उतने अच्छे नहीं है। What ever, crease के लिए ब्राउन एंड पिंक शेड्स को मिक्स करके अप्लाई कर लिया। आउटर भी पे ब्राउन सेट को प्लेस करके अगेन ब्लेंड कर लूंगी एंड मिड लिड पे पिंक सेट को अप्लाई कर दूंगी। लास्ट इनर कॉर्नर पे येलो सेट को अप्लाई कर लूंगी and same pink and brown shades को मिक्स करके लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर दूंगी। Inner corner and brow bone को हाईलाइट कर लूंगी। मेबलिन कलोसल बोल्ड लाइनर से नॉर्मल सी लाइनर ड्रॉ कर लूंगी। कुछ भी फंकी नहीं बनाया, थोड़ा सा इजी पीजी लुक है।
Now Maybelline colossal Kajal apply कर लूँगी। वैसे इस टाइम डर बहुत लग रही थी लेंसेज की वजह से। Maybelline Lash Sensational waterproof mascara apply कर रही हूँ अपर एंड लोअर लेसेस पे एंड मिनिमम 2-3 कोट मैं ज़रूर अप्लाई करती हूँ। Then falsies को पहन ली है। ब्लशर के लिए I am using Maybelline Fit Me blush in the shade 50 Wine. Basically I am not a big fan of this type of blush, I prefer cream blushes more. Absolutely colour बहुत ही प्यारी है but this shimmer texture I think it's not working for me. आज एक के बाद एक ब्लेंडर हो रही है। सो नेक्स्ट Highlighter के लिए I am using Maybelline Face Studio Master Chrome Metallic Highlighter in the shade Molten Rose Gold. Just to apply it high up cheek bones, temple of the forehead, bridge of the nose, centre of the chin, cupid's bow and collar bones. So look को ऑलमोस्ट कंप्लीट करने के लिए I am applying Maybelline Sensational liquid matte lipstick in the shade 06 Best Baby and 02 Soft Wine. इससे बहुत अच्छी ओम्ब्रे इफेक्ट आई है and that's it. Hair style, front के थोड़ा सा हेयर स्टैंड लेके वेगा हेयर क्रिम्पर से एक बार में ही झटपट क्रिम्पिंग कर लेंगे। एंड हाई पॉनीटेल के साथ आज मैं एक स्लिक सा लुक बनाई है। फिर थोड़ी सी खाली खाली लग रही थी तो ये हेयर एक्सेसरीज ऐड कर देंगे एंड ज्वेलरी पहन के I am fully ready. So my first ever lens experience तो बहुत ही अच्छी रही, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। मुझे लगा मेकअप के टाइम बट या मेबलिन के प्रोडक्ट्स के साथ क्या हुआ, जो भी 2-3 प्रोडक्ट्स मैंने फर्स्ट टाइम यूज़ किया वो सारे के सारे धोखा दे दिया।
फाइनली गाइस, कैसे लगा मेरे ये one brand makeup tutorial? If this helpful and सारी प्रोडक्ट्स की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है इंक्लूडिंग this dress. तो वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए है तो लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना and also share with friends and families. Don't forget to hit the subscribe button and also press the bell icon, नहीं तो मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगी। Stay gorgeous, bye.
ਚੰਨ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਚੰਨ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਉਹ ਚੰਨ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਬੱਦਲਾਂ ਦੀ ਭੈਣ, ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਬਿਜਲੀ ਕਹਿਣ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗਿਰਦੀ ਬਚਦਾ ਵੀ ਕੱਖ ਨਹੀਂ, ਤਾਰੇ ਵੀ ਡਰ ਕੇ ਰਹਿਣ। ਸਿੰਡਰੇਲਾ, ਉਹ ਸਿੰਡਰੇਲਾ, ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਘੁੰਗਰੂ ਪਾ ਕੇ ਨਚਾਇਆ, ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਾ ਕੰਗਣ ਪਾਇਆ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਪਿੱਛੇ ਲਾਇਆ।